लोमगा गोत्र के लोग कुड़ना में बसे हुए थे। लगभग सन 100 से 110 ई की बात है। उस समय नागु मुण्डा सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति में से एक थे। वह मनोहरपुर क्षेत्र का नेतृत्व करने वाला एकमात्र व्यक्ति था। उसके सामने दुश्मन भी फीका पड़ जाता था। नागु मुण्डा, जिसको लातोम हड्डाम से जाना जाता है, इसका एक पुत्र हुआ जिसका नाम पोड़ाबांकी रखा। पोड़ाबांकी 10 वर्ष होते होते नागु मुण्डा की पत्नी की मृत्यु हो जाती है। तब नागु मुण्डा बड़ी सदमा लगा और इस स्थान को छोड़ने का फैसला किया और इस क्षेत्र को अपने भाइयों को सौंपा और नागु मुण्डा अपने बेटे के साथ बहुत दूर चले गए, घनघोर जंगल की ओर चले गए, जिसको भी पता नहीं हुआ। नागु मुण्डा लगभग सन 120 ई में कुड़ना को छोड़कर चले गए। घनघोर जंगल में एक हिम्मत निडर होकर अपना आशियाना बनाने के लिए बहुत संकटों का सामना करना पड़ा। 2 से 3 महीना होते होते रहने के लिए आशियाना खड़ा किया और कुछ साल होते होते का समस्या उत्पन्न हुआ। तब उन दोनों को किसी का सहारा आवश्यकता होने लगी। तब पोड़ाबांकी अपने पिता से यूं कहता है, पापा यहाँ पर हम दोनों केवल हैं, यहाँ पर कोई तो सहयोग के लिए होना चाहिए ताकि इन समस्याओं का समाधान होगा। पिताजी हमारे इष्ट कुटुंब, भाइयों और अन्य गोत्र के भाइयों को यहाँ रहने के लिए बुलवा लाएंगे ताकि यहाँ एक गांव बनेगा और हम यहाँ के मूल निवासी होंगे। इस तरह पोड़ाबांकी के कहने से नागु मुण्डा अपने इष्ट कुटुंब, भाइयों को और अन्य गोत्र के भाइयों को भी बुलाया और वहां पर सब अपना अपना आशियाना बना लिया। इसके बाद उन्होंने निर्णय लिया कि इस गांव का नामकरण होना जरूरी है। तब नागु मुण्डा ने अपने बेटे पोड़ाबांकी के बात से सहमत हो गया और नागु मुण्डा ने इस बात हमेशा याद रखना जरूरी समझा और इस गांव का नाम पोड़ाहाट रखा। इस तरह पोड़ाहाट का नामकरण हुआ और दुनिया भर में चर्चा का विषय बना हुआ है। पोड़ाहाट में पोड़ाबांकी शादी करा देते हैं और पोड़ाबांकी से डुडरी मुण्डा का जन्म होता है। फिर डुडरी से 3 पुत्र उत्पन्न हुए, तूनी डुमुनी बालो। तूनी अपनों के साथ रहने लगा और पोड़ाहाट साम्राज्य को स्थापित किया और इसका वंश धीरे धीरे फैलने लगा और इस वंश को तूनी वंशी कहा जाने लगा और पोड़ाहाट के चारों ओर फैलते जा रहे हैं। डुमुनी और बालो अपना अपना साम्राज्य बनाने के लिए पोड़ाहाट को छोड़कर बहुत दूर चले गए और अलग अलग स्थानों पर अपना अपना आशियाना बना दिया। आजकल इन दोनों का गांव खूंटी जिला में मौजूद है। डुमुनी अपने पिता के नाम पर गांव का नामकरण किया, जो आज डुडरी से जाना जाता है।
और बालो उस स्थान को अपने नाम कर दिया जिसे आज काल बालो गांव से जाना जाता है। लगभग 400 से 500 ई में डुडरी से बाजी और बालो से गमा दोनों बातें करके एक स्थान को चयन कर वहीं बस गया और उस स्थान का नाम बाजीगमा रखा गया। यहीं पर काई पीढ़ी बसे, फिर इनका इतिहास नहीं मिलता है। बाजीगमा दोनों का वंश इधर उधर फैल गया और बाद हस्सा गांव का भी निर्माण किया और वापस अपने पूर्वजों के साम्राज्य में लौट गए। हस्सा गांव से मिलता है जो हस्सा लोमगा किली से पाया जाता है।
इस जानकारी के लिए आप मेरे साथ समय बिताइए, इसलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको इसी तरह और भी जानकारी लेना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और शेयर कीजिए। धन्यवाद।